इनकम टैक्स वाली वीडियो में मैंने बताया था कि भारत के हजारों मिलेनियर्स भारत को छोड़कर दूसरे देशों में क्यों सेटल हो रहे हैं।
India is expected to witness an exodus of scores of millionaires and may in fact lose as many as 6,500 high net worth individuals in 2023 alone.
अब भारत को छोड़कर जाने वाले इन मिलेनियर्स पर तो काफी बातें होती हैं, लेकिन इन मिलेनियर्स के अलावा हर साल लाखों भारतीय स्टूडेंट्स भी भारत को छोड़कर जा रहे हैं और इनमें से ज्यादातर लोग ऐसे हैं जो शायद कभी भी दोबारा लौटकर नहीं आएंगे।
I hope to stay there and I hope to make a life for myself there. And I really feel that USA is a type of country that will enable me to achieve these dreams.
और ये नंबर हर साल नए रिकॉर्ड ब्रेक कर रहा है और हम इस अनफॉर्चुनेट डेटा में चाइना को कड़ी टक्कर दे रहे हैं।
Indian students studying abroad are more than ever before, which means that India now has the second highest number of students learning abroad. We are only behind China.
साल 2017 में बाहर जाने वाले Indian Students का नंबर साढ़े चार लाख था, जो सिर्फ पांच सालों में ऑलमोस्ट डबल हो चुका है। सबसे शॉकिंग बात यह है कि लॉकडाउन और रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट का इन स्टूडेंट्स पर सबसे ज्यादा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा है। इसके बावजूद भी बाहर जाने वाले जो स्टूडेंट्स का नंबर है वो तेजी से सिर्फ बढ़ता जा रहा है और ये बात बहुत सारे सवाल पैदा करती है। आखिर क्यों ये स्टूडेंट्स भारत की बजाय दूसरी कंट्रीज में पढ़ाई करना प्रेफर करते हैं? वहां जाने के बाद इनके साथ आखिर होता क्या है? स्टूडेंट्स का ये जो डिसीजन है आखिर ये कितना सही है और क्या स्टूडेंट्स को अब्रॉड जाना चाहिए या नहीं? मैंने इस वीडियो के लिए ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट से बात की है जो या तो बाहर जाने का प्लान कर रहे हैं या फिर वहां पर रहकर ऑलरेडी पढ़ाई करके सेटल हो चुके हैं। तो आपको कुछ ऐसी बातें पता चलेंगी जो किसी और न्यूज आर्टिकल या वीडियो में आपको कोई भी नहीं बताएगा। और अगर आप भी उन स्टूडेंट्स में से हो जो बाहर जाने का प्लान कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल और इंफॉर्मेटिव होने वाली है। आइए देखते हैं। सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि वो कौन से स्टूडेंट्स हैं जो पढ़ाई के लिए बाहर की कंट्रीज में जाना प्रेफर करते हैं। पहले वो लोग हैं जो ट्वेल्थ पास करने के बाद ग्रेजुएशन करने के लिए बाहर जाते हैं। दूसरे वो हैं जो ग्रेजुएशन भारत में कर लेते हैं लेकिन उसके तुरंत बाद अपनी पोस्ट ग्रेड करने के लिए बाहर चले जाते हैं। और तीसरे हैं वो जो भारत में ग्रेजुएशन करते हैं, उसके बाद कुछ साल यहाँ पर जॉब करते हैं और फिर करियर में और ज्यादा ग्रोथ या अच्छी सैलरी के लिए एक स्पेशलाइजेशन वाला कोर्स करने के लिए बाहर जाते हैं। और ये लोग बाहर जाके अच्छा खासा पैसा खर्च करते हैं। यूएस, कनाडा और यूके में लास्ट ईयर अराउंड साढ़े आठ लाख स्टूडेंट्स ने एडमिशन लिया है जो भारत से गए थे और वहां पर इन्होंने ऑलमोस्ट 34 बिलियन डॉलर्स खर्च किए हैं, जिसमें कॉलेज की फीस के साथ रेंट और बाकी खर्चे भी शामिल होते हैं। और ये सिर्फ टॉप तीन कंट्रीज की बात हो रही है। इस टेबल में देखो तो बैचलर और मास्टर का प्रोग्राम का एक एक साल की जो फीस है वो बारह तेरह लाख से लेकर चालीस पचास लाख तक पहुंच जाती है। इनमें से कुछ लोग तो ऐसे हैं जो लोन लेकर एक अच्छा फ्यूचर बनाने के लिए बाहर जाते हैं और बाकी फिर अमीर घर के बच्चे हैं जिन पे अच्छा खासा पैसा है और कोई चाचा ताऊ या फूफा बाहर के देश में सेटल्ड है तो वहां पे जाके बस दो चार साल मजे करने के लिए पहुंच जाते हैं। पंजाब और हरियाणा में तो ये कल्चर इतना ज्यादा बढ़ चुका है कि इसकी डेस्परेशन होने लगी है लोगों को, और इस चक्कर में फेक वीजा और डंकी प्रोसेस भी बहुत पॉपुलर हो रहे हैं। मैंने डंकी वाले वीडियो में बहुत डिटेल में इसके बारे में समझाया था। तो यहाँ पे सवाल आता है कि आखिर ऐसा क्या है बाहर की पढ़ाई में जो भारत का education सिस्टम नहीं दे सकता है, और इस पढ़ाई की क्वालिटी के अलावा भी कुछ और रीजन बनते हैं क्या बाहर जाने के लिए? देखो, सबसे बड़ा रीजन तो यही है कि education सिस्टम जो बाहर का है और जो तौर तरीका वहां का है वो भारत से काफी अलग है और काफी इंप्रूव्ड है। बाहर की यूनिवर्सिटीज में जो फ्रीडम सब्जेक्ट के सिलेक्शन को लेकर है, जिस तरह की प्रैक्टिकल education है, जो स्टैंडर्ड का इंफ्रास्ट्रक्चर है और जो प्रोफेसर का लेवल है, वो भारत के टॉप कॉलेजेस में भी नॉर्मली आपको नहीं मिलता है, और नॉर्मल कॉलेजेस की तो आप बात ही छोड़ दो। बाहर के कॉलेजेस में लोग मैथ्स के साथ फिलोसफी और साइकोलॉजी भी पढ़ सकते हैं। अपने यहाँ पर इतना स्ट्रिक्ट सिस्टम है कि आर्ट्स ले लो या साइंस ले लो या फिर कॉमर्स ले लो, मिक्स नहीं कर सकते, अरे पाप लग जाएगा भाई। भारत की सरकार ने जब न्यू education पॉलिसी को लॉन्च किया तो इसमें काफी बड़े चेंजेस देखने को मिले। अब सब्जेक्ट सिलेक्शन थोड़ा लिबरल हो चुका है, लेकिन इसके प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन में अभी भी टाइम लगे। और इसके अलावा जो कॉलेजेस की हालत है और जो उसमें प्रोफेसर्स की कमी है, ये कोई नई पॉलिसी लगा के भी पूरी नहीं की जा सकती है। इसके साथ ही प्रैक्टिकल लर्निंग और इंडस्ट्री के हिसाब से करिकुलम को डिजाइन करने पर भी ज्यादा ध्यान नहीं दिया गया है। और अगर ध्यान से देखो तो बाहर की जो यूनिवर्सिटीज है उसमें क्रिटिकल थिंकिंग पर बहुत ज्यादा जोर दिया जाता है, जो हमारे यहाँ सिखाते ही नहीं है, बस अपने यहाँ रट्टाफिकेशन पर जोर रहता है। और इवन टेक्निकल कोर्सेज में आप देखो इंडस्ट्री एक्सपोजर ऑलमोस्ट जीरो रहता है। इंडस्ट्रियल विजिट के नाम पर मैक्सिमम एक दो दिन की पिकनिक करा देते हैं, वो भी तब अगर आपके कॉलेज का बजट अच्छा हो, वरना इनकी इंडस्ट्रियल विजिट भी सिर्फ पेपर पे ही हो जाती है। और इसी की वजह से हमारा वर्कफोर्स भी स्किल की कमी से स्ट्रगल कर रहा है। हमारे यहाँ अंडर ग्रेड से लेकर पोस्ट ग्रेड तक सेम हालात हैं। भारत के पास दुनिया में सेकंड लार्जेस्ट एमबीए ग्रेजुएट्स हैं, लेकिन इनमें से भी वन फोर्थ ही हैं जो एम्प्लॉयबल हैं। हम आज भी यही सीख रहे हैं कि सौ साल पहले हिस्ट्री में क्या हुआ था, और जो न्यू एज टेक है वो करिकुलम का पार्ट ही नहीं है। टीचर्स ने पीएचडी और बीएड तो कर रखा है, लेकिन इंडस्ट्री का उन्हें बिल्कुल भी एक्सपीरियंस नहीं है। और इसका सबसे बड़ा रीजन है कि हमारा करिकुलम आउटडेटेड है और फैकल्टी इनएक्सपीरियंस्ड है। और इसी को ठीक करने के लिए हमें अंडर ग्रेड्स और पोस्ट ग्रेड्स को सिर्फ डिग्री नहीं, स्किल्स देने की जरूरत है। एक new age management college Scaler School of Business है जो एग्जैक्टली इसी सोल्यूशन पर काम कर रहे हैं। इन्होंने लॉन्च किया है अट्ठारह महीने का full time PG program in management and technology. ये प्रोग्राम्स बाकी बी स्कूल से इसलिए अलग है क्योंकि इसे इंडस्ट्री लीडर्स ने डिजाइन करा है, जिन्होंने ऊबर, मैकेंजी और मिंत्रा जैसी बिलियन डॉलर कंपनीज को लीड किया है। As part of this curriculum, course के दौरान ही स्टूडेंट्स के पास रियल वर्ल्ड प्रोजेक्ट पर काम करने की अपॉर्चुनिटी होगी और अपना एक बिजनेस बनाने से लेकर रेवेन्यू जनरेट करके उसके लिए वीसी कैपिटल तक रेज करने की भी अपॉर्चुनिटी मिलेगी। इनके ऑनलाइन कोर्स में प्लेसमेंट रेट 96% रहा है with median CTC of 25 lakh per annum. अगर आप टॉप एमएनसी या स्टार्टअप में अपना करियर बनाना चाहते हो तो स्केलर के पास 1200 से भी ज्यादा कंपनीज का नेटवर्क है, इससे आपको गूगल, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट और जोमेटो जैसी कंपनीज में प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं। अर्ली सितंबर में इनका ऑफलाइन बैच शुरू हो रहा है, जिसमें सिर्फ सिर्फ 75 सीट्स हैं। मेरा coupon code SSBOPEN अगर यूज करोगे तो एप्लीकेशन फीस में पांच सौ रुपए इसका ऑफ मिल जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी से जाकर इसमें अप्लाई कर दो। बाहर जाके पढ़ने वालों में वो लोग भी आते हैं जिनके पास अच्छा खासा पैसा है। अब पैसा हो तो भैया क्या नहीं हो सकता है। आईवी लीग में भी डोनेशन से कोई कम पॉपुलर कोर्स में आपको एडमिशन मिल सकता है। फिर आजकल तो बाहर की यूनिवर्सिटी में डाइवर्सिटी के नाम पर इंडियंस को एक स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जा रहा है और ये यूनिवर्सिटीज इंडियंस को लेकर ज्यादा खुश रहती हैं क्योंकि लोकल स्टूडेंट से जो फीस इन्हें मिलती है वो काफी कम रहती है, लेकिन फॉरेन स्टूडेंट से मोटा पैसा निकलवा सकते हैं एडमिशन के नाम पर। इसके अलावा सबसे बड़ा रीजन है competition. भारत में अगर आपको दिल्ली यूनिवर्सिटी में भी एडमिशन चाहिए तो सीयूईटी जैसा कॉम्पिटिटिव एग्जाम देना पड़ता है। इस एग्जाम से पहले तो ट्वेल्थ में लिटरली 99% वालों को ही डीयू में एडमिशन मिलता था। बाकी कोई भी आप स्ट्रीम उठा के देख लो, इंजीनियरिंग, डॉक्टर, एमबीए, हर फील्ड में अगर टॉप कॉलेज में आपको जाना है तो सिर्फ हजार दो हजार सीट रहती है, जिसके लिए आपको 20-30 लाख स्टूडेंट से कंपीट करना पड़ता है। और वो भी तब पॉसिबल है जब सारी चीजें फेयर हो जाएं, वरना नीट जैसे एग्जाम का हाल तो सबने देख ही लिया है। पूरे साल मेहनत करी और वो पूरी पानी में चली गई, क्योंकि पेपर लीक होना भारत में अब एक आम बात हो चुकी है। वही मैक्सिमम foreign countries की जो ठीक ठाक यूनिवर्सिटी है वहां एडमिशन लेने के लिए कोई एग्जाम नहीं देना पड़ता और ना ही competition है, क्योंकि मैक्सिमम जो यूरोपियन कंट्रीज हैं उनकी पॉपुलेशन ही 1-2 करोड़ है और यूनिवर्सिटी में जो स्टूडेंट्स का नंबर है वो बहुत ही कम है, इनकी सीटें खाली चली जाती हैं, इसीलिए एडमिशन में कोई मारामारी नहीं होती। और वहां अगर कभी एग्जाम हो भी गया तो लीक नहीं होता, इस बात की तो गारंटी रहती है।
Also, the fact that India education system is highly competitive. People are not able to get through to those tests. Whereas if you look at the education system outside, the, they're pretty, uh, liberal.
अरे नॉर्मल एकेडमिक कोर्सेज को छोड़ दो, यूक्रेन रशिया अगर चले जाओ तो भारत से सबसे ज्यादा आपको मेडिकल की पढ़ाई करने वाले बच्चे दिख जाते हैं, क्योंकि वहां पर इसके लिए भी कोई एंट्रेंस एग्जाम नहीं लगता। और यही सेम चीज इंजीनियरिंग के लिए भी बाकी कंट्रीज में एप्लीकेबल है। अब जिन स्टूडेंट्स की फैमिली के पास ठीक ठाक पैसा होगा वो यही ऑप्शन चूज करेंगे कि भैया बिना competition के एक अच्छे कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा, भले पैसा थोड़ा ज्यादा लग जाए लेकिन फ्यूचर शायद सिक्योर हो जाएगा। इसके अलावा जो क्वालिटी ऑफ education है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है। पिछले कई वीडियो में भारत की टॉप यूनिवर्सिटी के अंदर जो लैक ऑफ बेसिक फैसिलिटीज है, less number of research paper है, low rate of practical activities है, इस पर मैंने बहुत बात करी क्योंकि ये सीरियस प्रॉब्लम है। मैंने टैक्स वाली वीडियो में बोला था कि आदमी ज्यादा टैक्स देने को तैयार हो जाएगा लेकिन उसको क्वालिटी सर्विसेज तो देना शुरू करो। बाहर के कॉलेजेस में फीस थोड़ी ज्यादा रहती है लेकिन उसके हिसाब से क्वालिटी ऑफ education भी बहुत हाई होती है। वहां पूरी पढ़ाई को रिसर्च और प्रैक्टिकल बेस पर रखा जाता है। कई बार आपने सोशल मीडिया पर देखा होगा कि प्रोफेसर्स क्लास के अंदर आके बहुत सारे प्रैक्टिकल लेसन देते हुए दिख जाते हैं। चीजों को इजी एक्सप्लेन करने के लिए हाईटेक क्लासरूम बने होते हैं, स्टूडेंट से रिसर्च पेपर लिखवाया जाता है, मतलब पूरा एनवायरनमेंट ही लर्निंग एक्टिविटीज पर फोकस्ड होता है। कभी किसी फॉरेनर से बात करके देखना, उनकी जो राइटिंग और डिबेटिंग स्किल होगी ना वो बड़ी स्ट्रांग रहती है। उसका रीजन है कि क्लासरूम में उनको इस बात के ऊपर बहुत प्रैक्टिस करवाई जाती है। और फिर ऊपर से इन सब एडवांस फैसिलिटीज के लिए जो फीस होती है उसमें भी अगर आप यूरोपियन कंट्रीज में चले गए तो अच्छे स्टूडेंट्स के लिए तो पूरी की पूरी scholarship मिल जाती है, यानी कि पढ़ाई पूरी तरह से फ्री हो जाती है।
Also, the, the education cost, and specifically if you were to look at the Eastern Europe, uh, countries or even some of the African countries, you know, where the cost of Education is much lesser.
और इन सब के अलावा एक बहुत बड़ा रीजन है कि फॉरेन जाने से जो जॉब्स और करियर की ग्रोथ होती है उसमें एक श्योरिटी आ जाती है। इन कंट्रीज में एक ड्रीम सेल किया गया है कि अगर यहाँ आओगे तो सबको फेयर चांस मिलेगा, किसी के लिए अलग से कोई रिजर्वेशन नहीं है, जो मेहनत करेगा उसको फल मिलेगा। अगर आप यूएस में अपनी ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट करते हो तो आपको बहुत ज्यादा चांस है कि आसानी से वहां पर एक अच्छी जॉब मिल जाएगी। अगर आप सेम तरह की जॉब भारत में लेते हो तो आपका पैकेज यूएस के अंदर सेम जॉब में दस गुना होने तक के चांसेस रहते हैं।
And also the fact that once you finish completing your education, you're bound to get some good jobs with handsome pay package as well. So your earning capacity is much more. And same goes for, for even in the other, you know, mainstream, uh, locations where, you know, the chances for an employment is much higher and their ability to earn more is much higher.
मैक्सिमम वेस्टर्न कंट्रीज में जो पॉपुलेशन है वो भी बहुत कम है, इसीलिए जो हाईली स्किल्ड प्रोफेशनल होते हैं इसकी हमेशा अच्छी डिमांड रहती है और इनको लोग नहीं मिलते, और इसीलिए वहां पर कोई एक हाई पेइंग जॉब लेना भारत के कंपैरिजन में काफी आसान बन जाता है। करप्शन और घूस देने वाला जुगाड़ भी वहां पे नहीं चलता है। अगर टैक्स ज्यादा भी लेते हैं तो स्कूल की education और नॉर्मल हेल्थ केयर आपको फ्री में दे देते हैं, हवा पानी साफ रहता है, सड़क से कूड़ा टाइम पे उठाया जाता है। और ये एक ऐसा ड्रीम है जो भारत में रहने वाले बहुत सारे लोगों के लिए सिर्फ एक ड्रीम बन के रह गया है। और इसी ड्रीम को चेस करते हुए बहुत सारे Indian students abroad जा रहे हैं कि शायद ये ड्रीम वहां पर जाकर पूरा हो जाए। और बाहर की कंट्रीज भी ये चीज जानती हैं। जापान के एम्बेसडर तो भारत के स्टूडेंट्स और प्रोफेशनल को इन्वाइट कर रहे हैं अपनी कंट्री में पढ़ाई करने के लिए, उसके बाद वहीं पे जॉब करने के लिए, क्योंकि वहां पे यूथ पॉपुलेशन लगातार कम होती जा रही है। और लेट से अगर आप वहां पे जॉब नहीं भी करना चाहते तब भी फॉरेन रिटर्न का टैग लेके अगर आप भारत आते हो वहां पे पढ़ाई करके तो आपको कंपैरेटिवली ज्यादा अच्छा पैकेज मिलने के चांसेस होते हैं। यूएस जैसी कंट्रीज में तो कंपनीज के अंदर ऑलमोस्ट सारे सीईओ इंडियन ओरिजिन के भरे हुए हैं। सुंदर पिचाई, सत्या नडेला, शांतनु नारायण, अरविंद कृष्णा, लिस्ट काफी लंबी है। और अभी रिसेंटली news आई थी कि गाजियाबाद में पैदा हुए और बीएचयू से पढ़े निकेश अरोड़ा सुंदर पिचाई के बाद यूएस के सेकंड हाईएस्ट पेड सीईओ बन चुके हैं। मतलब भारत के लोगों की वहां पर वर्कफोर्स में एकदम डोमिनेंस से बन चुकी है। और ये एक बहुत बड़ा रीजन बनता है कि स्टूडेंट के साथ साथ उनके पेरेंट भी चाहते हैं कि एक बार बच्चा यूएस पहुंच जाए, उसके बाद कहीं ना कहीं से जान पहचान निकाल के इसकी नौकरी लग जाएगी और फिर पूरा करियर सेट हो जाएगा। तो ये तो हो गई उन रीजंस की बात जिसकी वजह से स्टूडेंट्स abroad जा रहे हैं। लेकिन क्या ये चीजें सच में इतनी सिंपल हैं जितना सुनने में लग रही हैं, या फिर कुछ ऐसे स्ट्रगल्स भी हैं जिनके बारे में बहुत कम लोग आपको बताते हैं? आओ अब थोड़ा नेगेटिव साइड के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहली बात है कि जिस भी देश में आप जाओगे उसकी भारत के साथ कैसे जियोपॉलिटिकल सिचुएशन है, इस पर बहुत कुछ डिपेंड करता है। जैसे कि जब कनाडा के साथ हमारा डिस्प्यूट हुआ था तो news बाहर आई थी कि कनाडा में जो रहने वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए पीजी कोर्सेज क्लोज हो सकते हैं। ओवरनाइट कई सारे पॉलिसी में चेंजेस किए गए और उसके बाद वहां पर भारत के स्टूडेंट्स ने बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट भी किया था।
Well, hundreds of students in Canada's uh, Prince Edward Island region are now staging protests and demanding authorities to allow them to remain in the country. They have alleged that despite graduating, they are now being denied work permits and now on the brink of facing deportation. They have even threatened to go on a hunger strike if their demands are not met.
इसके अलावा अगर आप यूएस, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया में देखो तो एक प्रो खालिस्तानी लोगों का ऐसा ग्रुप बन चुका है जो इंडियन ओरिजिन से होने के बावजूद भी आपके एंटी हो जाएंगे अगर आप इनका अपोज करते हो। प्लस लोकल लोगों से इंडियंस के अगेंस्ट रेसिज्म के जो इंसिडेंट है वो बहुत ज्यादा बढ़ चुके हैं। अगर आप कनाडा में देखो तो ज्यादातर जो भारत से लोग जाते हैं वो पंजाबी होते हैं। इनके नाम में जनरली एंड में जीत आता है और ये पंजाब से आते हैं, इसीलिए एक नया रेशियल स्लर इन्होंने इजाद कर दिया है, पजीत। ये लोकल जो कैनेडियंस है वो इंडियंस को पजीत की तरह बुलाने लगे। ये एन वर्ड की तरह एक रेसिस्ट स्लर है और रेडिट और TWITTER पर काफी कॉमनली आपको देखने को मिल जाएगा। ये लोग Indian Students के अगेंस्ट काफी सारे वीडियो पोस्ट करते हैं और बहुत कुछ बोलने लगे हैं। और इसके अलावा जो लोग पहले यूएस, कनाडा या ऑस्ट्रेलिया गए एज ए स्टूडेंट, वो भी वीडियो बना के बोल रहे हैं कि मत आओ यहाँ पे, अब पहले जैसा नहीं रहा है यहाँ पर। अगर ये सोच रहे हो कि पार्ट टाइम जॉब कर लोगे, फिर अच्छी जॉब करके बहुत ज्यादा पैसा बना लोगे, अब चीजें ऐसी नहीं रही हैं, चेंज हो गई हैं और भारत छोड़ के जाना शायद उतना ल्यूक्रेटिव नहीं रह गया है। लंबे टाइम से अपनी सोशलिस्ट पॉलिसीज के चलते जो कनाडा की इकोनॉमिक ग्रोथ है वो लगातार धीमी होती गई है और इसका इंपैक्ट ये है कि वहां पर जो इन्फ्लेशन का रेट है वो बहुत तेजी से बढ़ चुका है। बेसिक चीजें और सर्विसेज भी महंगी होती जा रही हैं और जॉब मार्केट भी बहुत ज्यादा कॉम्पिटिटिव हो चुका है।
17.5% immigrants who arrived in Canada between 1982 and 2017 left the country within 20 years. They emigrated again. They packed their bags and left the country they had hoped to make their home.
लोग कनाडा को छोड़कर या तो अपने देश वापस आ रहे हैं या फिर दूसरी कंट्रीज में शिफ्ट होने की कोशिश कर रहे हैं। और ये सिर्फ news की बात नहीं है, वहां रहने वाले लोगों ने इस प्रॉब्लम के बारे में सोशल मीडिया पर बहुत डिटेल में बात की है।
अब आप ये जान के भी हैरान हो जाएंगे कि आपको कनाडा में news भी एज ए कंज्यूमर नहीं मिलेगी। Canada is the only major market in the world without super cheap airline. Can you believe? अब रहने के लिए घर चाहिए, वहां पे भी दिक्कत है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हाउसिंग प्राइसेस बहुत मतलब स्काई रॉकेटिंग, बहुत महंगे हो चुके हैं।
भारत के लोगों के लिए उनका कहना है कि अगर आप भारत में सेटल हैं या ठीक-ठाक जॉब कर रहे हैं तो कनाडा आकर जीरो से स्टार्ट करने की गलती बिल्कुल मत करना।
बट मैंने यहाँ आके छह महीने में जब सब कुछ देखा ना, तो मैंने उन्हें मना कर दिया। मैंने फाइल विड्रॉ करवा दी उनकी, वीजा आने तक का भी वेट नहीं किया, क्योंकि वो मैरिड है, उनकी लाइफ बहुत सेट है वहाँ पे, अच्छी सैलरीड पोजीशन पे है वो, कोई रीजन ही नहीं बनता अपनी वेल सेटल्ड लाइफ को छोड़ के यहाँ पे आके जीरो से स्टार्ट करना।
ये जो कनाडा में रेसिज्म इतना बढ़ रहा है, इसका भी रीजन इनकी गिरती इकोनॉमी है, क्योंकि अब लोकल्स के लिए जॉब नहीं बची है, तो जो भी बाहर से आके इनकी जॉब खा रहा है उनके अगेंस्ट ये और ज्यादा रेसिस्ट होते चले जा रहे हैं।
कनाडा हाउसिंग टू एक रेडिट है जो यहाँ के कैनेडियंस और बहुत ज्यादा पार्टिसिपेट करते हैं उसमें, और उसमें जो इंटेंस लेवल का रेसिज्म होता है इंडियंस के अगेंस्ट, स्पेशली ओनली इंडियंस के अगेंस्ट, इट्स क्रेजी। मतलब उस, उस रेडिट थ्रेड के अंदर मैं बोलूंगा 95% लोग रेसिस्ट हैं।
और इसीलिए धीरे-धीरे जो इंडियंस के क्लैशेस वहां पर लोकल लोगों के साथ हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। और इंडियंस के अगेंस्ट बढ़ती रेसिज्म सिर्फ कनाडा में नहीं है, आप अमेरिका, यूरोप, बहुत सारी कंट्रीज में ऐसे एग्जाम्पल देख सकते हो जिसके वीडियो हर एक दिन TWITTER पर वायरल हो रहे हैं।
Why are your people invading our homelands? You have India. Why are you coming?
To the white man's land to take off from, from, our, from our hard work. Why don't you build your own country?
और अमेरिका में तो ये बात सिर्फ गालियों तक लिमिटेड नहीं है, वहां पे तो अब गोलियां चलने लगी है। Indian Students के साथ वायलेंस होना अब एक काफी कॉमन अकरेंस होता जा रहा है।
I hate you Indians. That's why. Everywhere I go, you Indians are everywhere.
अभी कुछ ही दिन पहले की बात है कि इंडो अमेरिकन हेमंत मिस्त्री हैं, इनका किसी अमेरिकन के साथ पार्किंग को लेकर छोटा सा झगड़ा हुआ था। उस अमेरिकन ने इनके फेस पर इतनी जोर से पंच मारा कि इनकी ऑन the spot वहीं पे डेथ हो गई।
Mistry, the motel manager, had asked 41-year-old Richard Lewis to leave the motel property, after which Lewis allegedly punched him once, causing him to lose consciousness. The assault was caught on CCTV footage, which has been shared widely on social media.
Hemant Mistry तो अमेरिका में कई सालों से रह रहे थे, वहां के लोगों को और कल्चर को बहुत अच्छे से जानते थे, लेकिन फिर भी खुद को डिफेंड नहीं कर पाए। इसके पहले भी बहुत सारी गन फायरिंग में भारत के लोगों की डेथ होने की news सामने आती रहती है और इस गन फायरिंग के ऊपर अमेरिका कोई एक्शन लेते हुए नहीं दिखता है। अभी अमेरिका में बाइडन की सरकार है, ये तो फिर भी गन कल्चर के अगेंस्ट है, लेकिन अगर ट्रंप की सरकार आती तो ये तो और ज्यादा गन कल्चर को प्रमोट करते हैं। तो इनकी सरकार आने के बाद गन वायलेंस के इंसिडेंट बढ़ना कोई भी सरप्राइजिंग बात नहीं होगी। अभी 2024 को सिर्फ 7 महीने हुए हैं और 11 Indian Students की वहां पर अलग-अलग रीजन की वजह से डेथ हो चुकी है। तो अब मैं बताता हूं कि फाइनली मैं क्या सोचता हूं इसके बारे में। देखो, अगर आपके पास पैसा अच्छा खासा है, बाहर जाने का मन है, अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल रहा है, तो जाओ वहां पढ़ो, 4-5 साल वहां पे नौकरी करो, खूब पैसा कमाओ, लेकिन पैसा कमा के वापस आ जाओ। यहाँ पर आकर किसी चीज में इन्वेस्ट कर दो, कोई बिजनेस में पैसा लगा दो, उसके बाद ऑनेस्टली बता रहा हूँ आपकी लाइफ सेट है। लेकिन अगर लोन लेके बाहर जाने की सोच रहे हो तो मुझे ऐसा लगता है कि तभी जाना जब आपको अपने ऊपर पूरा कॉन्फिडेंस हो कि मैं ये लोन पूरा रिकवर कर लूंगा, वरना बाहर जाने का कोई पॉइंट नहीं है। और जो लोग ये कहते हैं कि लॉन्ग टर्म क्या बाहर सेटल होना चाहिए, मैं पर्सनली बताऊं तो मुझे लॉजिकल नहीं लगता, स्पेशली अगर आप वेस्टर्न कंट्रीज को देखो, क्योंकि इनका जो पीक टाइम था ना वो जा चुका है। आने वाले टाइम में इनका सिर्फ डाउनफॉल होने वाला है। प्लस जिस हिसाब से वहां पे रेसिज्म बढ़ रहा है और वो बढ़ता ही जाएगा ऑनेस्टली, यूएस में गन कल्चर है, यूके में नाइफ अटैक होते हैं, इस लेवल पे बढ़ चुके हैं कि स्टूडेंट्स के लिए बिल्कुल भी सेफ नहीं है। हर दूसरे दिन अटैक की news आती रहती है Indian Students के ऊपर। ऊपर से कनाडा और ऑस्ट्रेलिया में लोकल्स तो रेसिज्म करते ही हैं, ऊपर से जो प्रो खालिस्तानी ग्रुप बने बैठे हैं ये लोकल से ज्यादा रेसिज्म करते हैं इंडियंस के अगेंस्ट में। और ऐसी कंडीशन में वहां पे लॉन्ग टाइम रुकना बिल्कुल भी सस्टेनेबल नहीं लगता। ऊपर से हर इकोनॉमिस्ट बोल रहा है कि भैया ये india की डेकेड है, मार्केट बूम कर रहा है, स्टार्टअप्स खड़े हो रहे हैं, हर सेक्टर में डिमांड है। अमेरिकन बंदा यहाँ आके कैलिफोर्निया बरीटो जैसी चेन चला रहा है और पैसे छाप रहा है। तो इंडियंस को डेफिनेटली भारत में ही इन्वेस्ट करना चाहिए। मैं यूट्यूब के साथ एक कंपनी में जॉब करता हूँ, मैनेजमेंट कंसल्टिंग की फर्म है, ग्लोबल ऑफिसेज है इनके। मुझे कनाडा और यूएस जाने का चांस भी आया था, लेकिन मैं खुद से नहीं गया क्योंकि मैं अपना बेस भारत में बनाना चाहता हूँ। डॉलर में भी अगर कमाऊंगा तो यहीं रह के कमाऊंगा, बाहर जाके नहीं। मौका मिलेगा तो बाहर जाऊंगा, लेकिन सिर्फ घूमने, बेस भारत को ही रखना है। बाकी अगर सरकार की बात करूं तो इस मामले में पूरी तरह से मुझे फेलियर लगती है। education सिस्टम खराब रखने से यहाँ पर जो रुकने वाले लोग हैं उनका तो करियर खराब ही हो रहा है, और जो अच्छी education के लिए बाहर जा रहे हैं उसकी वजह से भारत में ब्रेन ड्रेन का कितना बड़ा असर पड़ रहा है। और वो बाहर जाके देखो बिलियंस में खर्च कर रहे हैं, तो ये सारा हमारा ही पैसा है जो बाहर जा रहा है। और इस फेलियर के लिए सरकार का एक आदमी भी अकाउंटेबिलिटी तो छोड़ो, डिस्कशन करने को तैयार नहीं है। लेकिन आप इस पे एक बार सोच के जरूर देखना। बाकी डिस्क्रिप्शन में स्केलर का लिंक है, एक बार उनको चेकआउट जरूर करना। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।